Welcome back guys to our YouTube channel digital तैयारी। मेरा नाम है चेतन पारिक। आर एस अग्रवाल की हिंदी वाली बुक में एवरेज चैप्टर चल रहा है, उसमें पार्ट नंबर चार हम शुरू करने वाले हैं, ठीक है? तो क्या है पार्ट नंबर चार का पहला सवाल ये रहा, देखो। हर एक सवाल पॉज करके आप खुद भी ट्राई करेंगे साथ साथ में। क्या है पहला सवाल? किसी कक्षा के विद्यार्थियों का औसत प्राप्तांक 68 है, कक्षा में लड़कियों का औसत प्राप्तांक 80 है, लड़कों का औसत प्राप्तांक 60 है, तो कक्षा में कितने प्रतिशत विद्यार्थी लड़के हैं? ठीक है, एक तरफ़ मान लिया गर्ल्स लिख दिया, एक तरफ़ मान लिया बॉयज़ लिख दिया। गर्ल्स का औसत प्राप्तांक कितना है? 80 है। बॉयज़ का औसत प्राप्तांक कितना है? 60 है। अगर पूरी क्लास को देखें तो औसत प्राप्तांक कितना है? 68 है। ठीक है, अब इसको सॉल्व करना है। बड़े में से छोटा घटा लो, ऐसे चलो, बड़े में से छोटा घटा लो, तो 80 में से 68 घटा लो, कितना आएगा? 12। 68 में से 60 घटा लो, कितना आएगा? 8। आठ अनुपात बारह, चार से काट लेंगे तो दो आ जाएगा, चार से काट लेंगे तो तीन आ जाएगा, दो अनुपात तीन मिल रहा है। ठीक है, किसका औसत निकालना है? प्रतिशत निकालना है लड़कों का। लड़के कितने हैं? तीन है। किसमें से? टोटल पाँच में से। तीन बटा पाँच का मतलब कितना होता है? साठ परसेंट होता है। इसको इंटू सौ करके निकालते हैं, बिन को परसेंटेज में चेंज करना, तो साठ परसेंट यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो गया? करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो अगला सवाल क्या है। अगला सवाल हमारे पास है, 120 छात्रों का औसत प्राप्तांक 35 है, इनमें से उत्तीर्ण हुए छात्रों का प्राप्तांक औसत प्राप्तांक 39 है और अनुत्तीर्ण हुए छात्रों का औसत प्राप्तांक 15 है, तो कितने छात्र उत्तीर्ण हुए? मतलब बिल्कुल सेम सवाल है, लैंग्वेज चेंज कर दी, एक तरफ पास होने वाले, एक तरफ फेल होने वाले। पास होने वालों का औसत प्राप्तांक कितना है? 39। फेल होने वालों का औसत प्राप्तांक कितना है? 15। पूरी क्लास का औसत प्राप्तांक कितना है? तो 35। ठीक है, बड़े में से छोटा घटा लो, 39 में से 35 जाएगा चार, पैंतीस में से 15 जाएगा तो 20। रेशियो क्या मिल रहा है? यहाँ पे चार से काटा तो पाँच, यहाँ पे चार से काटा तो एक, यानी रेशियो क्या मिल रहा है? पाँच अनुपात एक। कुल मिलाकर कितना? छः। ये छः नहीं है, एक सौ बीस है। कुल मिला के जो छात्र है ना वो छः थोड़ी एक सौ बीस है, छः तो केवल रेशियो के अनुसार देखा जाए तो है। तो यहाँ पे क्या किया, इंटू बीस किया तो इसको इंटू बीस कर लोगे सौ हो जाएगा, इसको इंटू बीस कर लोगे तो ये बीस हो जाएगा। यानी पास होने वाले विद्यार्थी सौ है, फेल होने वाले विद्यार्थी बीस है। आपको क्या पूछा है? पास होने वाले, यानी क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं क्या है। किसी परीक्षा में छात्रों तथा छात्राओं के औसत प्राप्तांक क्रमशः 71 और 79 है। ठीक है, एक तरफ छात्र है यानी बॉयज, एक तरफ गर्ल्स, औसत प्राप्तांक 71, 73, पूरी क्लास के कितने? 71.8। रेशियो फाइंड करना है। ठीक है, एलिगेशन लगा के सॉल्व करना है। देखो लगातार एक ही टाइप के सवाल आ रहे हैं। तो अब बड़े में से छोटा घटा लो, 71.8 में से 71 घटाएँगे तो 0.8, और यहाँ पे सेवेंटी थ्री में से सेवेंटी वन पॉइंट एट अगर मैं घटाऊं तो मुझे कितना मिलेगा? वन पॉइंट टू मिल जाएगा। यहाँ से ये हटा लो, चार से काट लो तो तीन अनुपात दो मिल गया, तीन अनुपात दो यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल ये कह रहा है ग्यारह संख्याओं का औसत दस पॉइंट नौ है, यदि प्रथम छह संख्याओं का औसत छह पॉइंट पाँच है और अंतिम छह संख्याओं का औसत ग्यारह पॉइंट चार है तो मध्य वाली संख्या क्या है, ये आपको फाइंड करनी है। इस सवाल के अंदर अगर आप इस डेटा को लेकर सॉल्व करोगे तो आपके चारों के चारों ऑप्शन मैच ही नहीं करेंगे। इसमें छोटा सा आपको करेक्शन करना है। ये जो 6.5 दे रखा है ना, इसकी जगह 10.5 है सवाल में, एक्चुअल में क्या है, ये 10.5 है। ठीक है, अब इसको 10.5 लेके सॉल्व करोगे ना तो इस ऑप्शन में से आंसर आ जाएगा। अगर 6.5 लेके करते हैं तो ऑप्शन में से कुछ भी नहीं मिलता, इनवैलिड बन जाता है ये सवाल। तब इसको सॉल्व करके देखते हैं। देखो इस टाइप का सवाल हमने प्रीवियस पार्ट में भी किया था, बिल्कुल सेम टू सेम सवाल था, वैसे ही हम बिल्कुल यहाँ पे करेंगे। हमारे पास क्या है, सवाल ये कह रहा है कि 11 संख्याएँ हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। ये ग्यारह संख्याएँ मेरे पास है। सवाल ये कह रहा है इन ग्यारह संख्याओं का औसत दस पॉइंट नौ, उसमें से पहली छह का औसत, पहली छह का औसत आपको दे दिया दस पॉइंट पाँच और अंतिम छह का जो औसत है ये आपको दे दिया ग्यारह पॉइंट चार। ठीक है, कितना दे दिया, ग्यारह पॉइंट चार। आपको ये कह रहा है कि मध्य की संख्या ज्ञात करो, मतलब छठी संख्या क्या है ये ज्ञात करो। तो क्या करो, ज्यादा वाले से लेके कम वाले के दे दो, बाकी जो बच रहा है वो खुद रख लो, या अगर कम पड़ रही है तो खुद में से निकाल लो। वो चीज करनी है जैसा अपने लास्ट पार्ट में बिल्कुल सेम सवाल किया था, बस यहाँ पे वैसे ही करेंगे। देखो जैसे यहाँ पे है, सबका औसत ये कह रहा है दस पॉइंट नौ है, लेकिन शुरुआत के छह का औसत दस पॉइंट चार बता रहा है। हर एक के पास में पॉइंट चार की कमी है, हर एक के पास में अगर पॉइंट चार की कमी है तो छह जनों के हिसाब से कितना हो गया, इंटू छह कर दूं कितना मिल जाएगा मुझे, दो पॉइंट चार की कमी, कितना मिल रहा है, दो पॉइंट चार की कमी। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं सबका औसत कितना है, दस पॉइंट नौ है, अंतिम छह का औसत कितना है, ग्यारह पॉइंट चार है। हर एक के पास में पॉइंट पांच एक्स्ट्रा है, कितना एक्स्ट्रा है, हर एक के पास में पॉइंट पांच एक्स्ट्रा है। अगर पॉइंट पांच एक्स्ट्रा है हर एक के पास में तो छह जनों के हिसाब से कितना एक्स्ट्रा हो गया, तीन पॉइंट जीरो एक्स्ट्रा हो गया, मतलब ये क्या है प्लस में। तो मैं क्या करूंगा, ज्यादा वाले से लेके कम वाले को दे दूंगा, तो तीन में से दो पॉइंट चार इसको दे दूंगा तो इसका काम हो गया, दो पॉइंट चार यहाँ से चले गए, तो अब इसके पास एक्स्ट्रा कितने बचे, तो वो बचे पॉइंट जीरो छह। जो एक्स्ट्रा बच रहे हैं वो कौन रख लेगा, मिडल वाला रख लेगा। ये ट्रिक है इसकी, ध्यान रखना, ये बीच वाला रख लेगा। बीच वाले का औसत कितना है, दस पॉइंट नौ, इसके अंदर आप और दे रहे हो पॉइंट छह, तो कितना हो गया ग्यारह पॉइंट पाँच, ग्यारह पॉइंट पाँच यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आई बात समझ में? तो ये है इसका शॉर्ट तरीका। अगर आप चाहते हो कि इसमें सर लंबा तरीका क्या है, कन्वेंशनल तरीका क्या है वो बताओ, तो वो भी समझ लो। देखो वो भी जरूरी है, कभी मान लो एग्जाम में ये चीज भूल जाओ तो कन्वेंशनल तरीका काम आएगा। क्या करना है कन्वेंशनल तरीके के अनुसार कि 11 संख्याओं का योग इतना है, औसत इतना है, तो 11 इंटू ये कर लो, ये मिल गया आपको इन 11 संख्याओं का योग। उसके बाद पहली छह संख्याओं का औसत इतना दे रखा है, तो छह इंटू दस पॉइंट पाँच अगर मैं करूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, योग मिल जाएगा पहली छह संख्याओं का।
इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, अंतिम छह संख्याओं का योग भी जोड़ देता हूँ, यानी ग्यारह पॉइंट चार इंटू छह जोड़ देता हूँ। मुझे क्या मिल गया? सभी संख्याओं का योग मिल गया, पहली छह संख्याओं का भी, अंतिम छह संख्याओं का भी। जब मैं पहली छह संख्या, अंतिम छह संख्या ले रहा था तो बीच में जो छठी संख्या आ रही है ना, वो दो बार आ रही है। देखो बीच में जो छठी संख्या है वो दो बार आ रही है, मतलब इस योग के अंदर छठी संख्या दो बार है, तो वो जो छठी संख्या है वही आपको ज्ञात करनी है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस पूरे में से इसको माइनस कर दूंगा, इस पूरे में से सॉल्व करके निकाल लो, फिर इसको कर दो माइनस, क्योंकि ये ग्यारह संख्याओं का योग है, ये ग्यारह संख्याओं तो का योग तो है ही है, इसके अलावा छठी संख्या इसमें एक बार और है, तो ऑटोमेटिकली इसमें से ये घटाओगे तो आपको छठी संख्या मिल जाएगी, और वो कितनी होगी तो वो ग्यारह पॉइंट पाँच होगी। आई बात समझ में? तो I hope आपको अच्छी तरीके से तरीका समझ में आ चुका है। दोनों तरीके बता दिए मैंने, जो सही लगे वो आप फॉलो कर सकते हो। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है? चार धनात्मक पूर्णांकों का औसत 72.5 है, इनमें से सबसे बड़ा पूर्णांक 117 है तथा सबसे छोटा पूर्णांक 15 है। शेष दो पूर्णांकों का अंतर 12 है, तो शेष दो में से बड़ा पूर्णांक क्या है ज्ञात करो। चार का पूर्णांक कितना है? 72.5 है, तो मैंने क्या कर दिया, इसको गुणा कर दिया। तो यहाँ से क्या होगा, मुझे सबका योग मिल जाएगा। योग मिल गया, उसके बाद सबसे बड़ा पूर्णांक 117 है, ये दे रखा है, सबसे छोटा पूर्णांक 15 है, ये भी दे रखा है। बचे हुए दो पूर्णांक क्या है मुझे नहीं पता, तो मैंने उसको ए प्लस बी लिख लिया। एक बार इसको सॉल्व करके देख लेते हैं, ए प्लस बी यानी बचे हुए दोनों पूर्णांकों का योग क्या है वो मुझे यहाँ से मिल जाए। तो इसको थोड़ा सॉल्व करके देखते हैं। देखो इनको गुणा करा लेते हैं, चार से गुणा किया मैंने, यहाँ पे आ जाएगा चार इंटू दो आठ और दो कितने हो गए दस, यहाँ पे आ जाएगा वन, और सात इंटू चार अट्ठाईस और एक कितने हो गए उनतीस, यानी गुणा करने पर दो सौ नब्बे मिल रहा है। और ये यहाँ पे आएगा कितना होगा एक सौ बाईस और एक सौ बत्तीस, इस तरफ आएगा तो एक सौ बत्तीस हो जाएगा, माइनस कर लेते हैं तो ए प्लस बी कितना मिल गया, तो यहाँ पे देखो दस में से दो जाएगा तो आठ हो गया, फिर यहाँ पे आठ में से अगर तीन घटा लूं तो कितना मिल जाएगा पाँच, और यहाँ पे एक, एक सौ अट्ठावन, मतलब बचे हुए दो पूर्णांकों का योग कितना है एक सौ अट्ठावन है, और अंतर आपको दे रखा है बारह है, बचे हुए दो पूर्णांकों का अंतर कितना दे रखा है बारह दे रखा है। आपको पूछा है बड़ा वाला पूर्णांक क्या है, तो बड़ा वाला पूर्णांक निकालने के लिए दोनों को जोड़ के दो का भाग लगा लो। दोनों को जब मैंने जोड़ा तो कितना मिल रहा है एक सौ सत्तर मिल रहा है, कितना मिल रहा है एक सौ सत्तर। इसमें दो का अगर मैं भाग लगाता हूँ तो मुझे कितना मिल रहा है, देखो इसमें आठ बार में पूरा पूरा जा रहा है, फिर पांच बार में, ठीक है आठ और फिर पांच बार में पिचासी बार में, तो पिचासी आंसर हो जाएगा हमारा, यानी ऑप्शन नंबर ई इनमें से कोई नहीं। ठीक है, सिंपल सा सवाल है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या है देखो, अगला सवाल है यदि ए तथा बी का औसत इतना है तो एन का मान क्या होगा। देखो ए और बी का औसत अगर आपको निकालना था आप क्या लिखोगे, ए प्लस बी बटा दो लिखोगे, है नहीं, ए और बी का औसत होता कितना है, ए प्लस बी बटा दो होता है। लेकिन सवाल कह रहा है कि औसत ये है, तो ये औसत इसमें चेंज हो जाए, इसके लिए एन का मान क्या होना चाहिए? तो ऑप्शन रख रख के देख लो वन बाई वन। सबसे पहले ज़ीरो रख के देखते हैं, देखो जब एन की जगह ज़ीरो रखूँगा तो ये हट जाएगा, केवल ए बचेगा। जब ज़ीरो रखूँगा तो ये भी हट जाएगा, केवल बी बचेगा। जब ज़ीरो रखूँगा तो किसी की पावर ज़ीरो होती है तो वो वन होता है। सिमिलरली ये भी कितना हो जाएगा, वन वन और वन कितना हो गया, टू। मुझे यही तो चाहिए था, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर है, बिल्कुल ठीक है। बाकी वाला ऑप्शन चेक करने की भी जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या है देखो। अगला सवाल है, यदि ए बी सी का औसत एम है, औसत अगर एम है ए बी सी का, इसका मतलब मैं ऐसे लिख दूं A plus B plus C बट्टा तीन बराबर एम, बट्टा वाला तीन अगर गुणा में भेज दूं तो A plus B plus C बराबर किसके हो गया, थ्री एम के। उसके बाद में ये एक कंडीशन और दे रखी है, आपको बोला है कि A square plus B square plus C square का मान का औसत कितना होगा। तो औसत निकालने के लिए पहले योग की जरूरत पड़ती है, अगर योग मिल जाता है तो बट्टा तीन कर लूंगा, हमारा आंसर आ जाएगा। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें दोनों तरफ होल स्क्वायर कर रहा हूँ, दोनों तरफ होल स्क्वायर कर रहा हूँ। होल स्क्वायर करने पर क्या मिलेगा, A square plus B square plus C square plus two into A B into B C into C A, इन सब का योग आपको दे रखा है ज़ीरो, तो मैंने सीधा ही लिख दिया ज़ीरो। और सामने कितना हो गया, ये सामने हो गया नौ एम स्क्वायर हो गया। मतलब मुझे देख लो इन तीनों का योग मिल गया, कितना मिल गया, नाइन एम स्क्वायर, दो इंटू जीरो तो जीरो ही होगा, ठीक है। इन सब का योग आपको मिल गया। योग में जब आप संख्या का भाग लगाते हो, राशियों की संख्या का, तो आपको क्या मिलता है, औसत मिलता है। तो संख्या कितनी है, तीन है, तो तीन का भाग लगा दिया, सॉल्व कर दिया तो कितना मिल गया, देखो थ्री एम स्क्वायर मिल गया। थ्री एम स्क्वायर यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या कह रहा है देखो। अगला सवाल हमारे पास है, पांच संख्याओं का औसत अठारह है, एक संख्या छोड़ देने पर औसत सोलह हो जाता है, तो छोड़ी गई संख्या क्या है ये ज्ञात करो। ठीक है, पांच संख्याओं का औसत अगर अठारह है तो अठारह इंटू पांच कर दूं, सबका योग आ जाएगा। लेकिन अगर आप एक संख्या छोड़ लेते हो तो संख्या कितनी बची, चार। कितना औसत आ रहा है, सोलह। ये कितना है देखो यहाँ से नब्बे, ये कितना है चौसठ, सोलह इंटू चार कितना हो गया चौसठ, और अठारह इंटू पांच कितना हो गया नब्बे। पीछे क्या रह गया देखो, नब्बे में से चौसठ घटा लो, पीछे क्या रह गया छब्बीस, तो छब्बीस यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आई बात समझ में? तो I hope guys सारे के सारे सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आ चुके हैं। आगे आने वाले सवालों को अपन अपकमिंग पार्ट्स में सॉल्व करेंगे। Thank you.
Please like, share, subscribe digital Taiyari.